ये है राजा दो हत्याओं का आरोपी अरी भैस चोर बावार मजा आ गिया फिलिम मनाई है इतिहास रच देंगे गर्दा उला देंगे गदर मचा देंगे आवतार का रेकॉर्ड तोड़ देंगे मजा आ गिया थोड़ा सा वरागी दिखाओ थोड़ा सा वरागी दिखाओ अरे ये नहीं ये नहीं ये गाना है थोड़ा सा अच्छा सीन दिखाओ इसके बाद वाला दिखाओ अरे ये भी गाना है थोड़ा वरागी दिखाओ ये ये भी गाना है थोड़ा वरागी दिखाओ अरे ये भी गाना है थोड़ा सा और आगे दिखाओ थोड़ा अच्छा सीन दिखाओ बस बस खतम हो गया क्या बात कर रहा हाँ बस इतना ही था बस खतम मारो हमको मारो हमको जिन्दा मत छोड़ो सालो कि भाई इसका पूछ मारो बहुत तकलीफ होती है अजी तका हाल है ठीक है दोस्तों खेसारी लाली यादो के एक फिल्म का ट्रेलर आया है जिसका नाम है अपराधी पता है ट्रेलर में क्या दिखाया जाता है जो फिल्म का सबसे बेस्ट bnत पार्ट होता है वही चीज ट्रेलर में दिखाई जाती है अपराधी फिल्म का जो ट्रेलर है करे फांच मीनिट तेरा सेकेंड का यह ट्रेलर है यह तेरा सेकेंडत के ट्रेलर में पूछ केती पुरह इसाड़े चार मीनिट तक 95 Math n यह फिल्म का सबसे बेस्ट पार्ट गाना अमारे आ ऐसा ही होता है और गाना भी ऐसा ऐसा जिसे सुनकर मैं पूरी जिम्मदारी के साथ कह सकता हूं इससे वाहियात प्रोडक्ट मैंने अपने जिंदगी में कभी नहीं देखा है इसके बाद मैं कुछ नहीं देखना चाहता कि आप लोग के काम करो फिल्म इलिव बनाना बंद करो गाहां मेगऊ जाके गोबर ऊछाओ ओ वह बेश्ट रहेगा फिल्म इलिम बनाना आप लों के बस की बात नहीं है हम तो भीखारीатив अरे जब गाना ही दिखाना था तो एलबम बना लेते फिल्म बनाने की का जरूरत थी कोई सीमा है कि मतलब कहां तक डुबाना है इंडेस्ट्री को एक कोई तो डेडलाइन होगी ना कि यहां तक डुबाएंगे उसके बाद फिर अच्छी फिल्म बनाएंगे क्या ट्रेलर है पांच मिनट का ट्रेलर 5 मिनट 13 सेकेंड का ट्रेलर और ओ भी सिर्फ गाना किसने ऐसा ट्रेलर कोण एडित करता है गांजया वाजया मार के ओडिट किया है क्या पूरा का पूरा गाना ही सुना दे रहा ट्रेलर में गजब है खैसारी लлять या दो भोजपूरी इंडस्ट्री कि सबसे बड़े स्टारों में से एक है यह उनकी फिल्म है गजब बाहर का कोई देखे तो कि यह बड़े स्टार की फिल्म नहें कलाकारों का क्या हाल होता होगा है खाली मेकप लगा लेने से या कुछ कर लेने से वाक्टर नहीं बन जाता गलत फ़हमी में ज़्यादा लोग जी रहे हैं फिल्म का जो ट्रेलर होता है न वही होता है फर्ष्ट एंड लास्ट इंप्रेशन पबलिक को थीटर तक खीचने की ट्रेलर देखकर ही आदमी अपना मन बनाता है कि ये फिल्म देखनी है या नहीं देखनी है क्या परोसा है आप लोगोंने ट्रेलर में गाना वो भी कोई बहुत बढ़िया गाना भी नहीं है कि कोई सुने बिना मरेगा देखो मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि फिल्म में कोई कहानी नहीं होगी, इसमें छोटे छोटे पार्ट कुछ ऐसे हैं जिने देखकर लगता है कि यह कहानी होगी, कुछ hidden कहानी है इसमें, बट किसी थोड़ा सा पढ़े लिखे जानकार आदमी को रखो कि भाई ट्रेलर में क् रिलीज करने का मूड भी नहीं है, यह TV पर ही आएगी, बाकि इस फिल्म में किसने क्या और कैसी अक्टिंग की है, बाई उस पर तो बाती मत करो, मुझे लगता भी नहीं कि इस फिल्म में कोई अक्टर भी है, सब चूला फूखने वाले को पकड़ के लेके आए फिल्म बन जाना, क्या बना क्या रहे हो यार, कुछ तो समझ में आए, क्या बना रहे हो, क्यों बना रहे हो, किसके लिए बना रहे हो, हर इंडस्टरी, हर फिल्म के बाद, कुछ ने कुछ नया एक्स्पेरिमेंट करती है, कुछ ने कुछ नया लेकि आती है, और अपनी इंडस्टरी क और अपने काम को इंप्रूब कर रहे हो लोग दिन पर दिन एक भोषपूरी इतने संसाधन नहीं है तो रियलिस्टिक कानी के उपर फिल्म बनाओ ना गैंड़ सफ वासेपूर देगे उ उश टाइब का कुछ बनाओ उसमें तो ज़्यादा एक्षन करने के लिए उतने संसाधन होने चाहिए उतने वीकल्स होने चाहिए उस लेबल का कामेरा होना चाहिए डारेक्टर होना चाहिए एडिटर होना चाहिए तब देखने में मज़ा आता है काइन मास्टर में वीडियो एडिट करने पर एक्षन दिखेगा यह तो ट्रेल लोट किया और उसी में से कार्चार्ट करके ट्रेलर बना के डाल दिया है ऐसे एडिट होता है ट्रेलर खेर क्यार इस ट्रेलर के बारे में बात करने के लिए ज्यादा कुछ है नहीं और इमांदारी से मैं अगर अपनी राय बताऊं तो मुझे ये ट्रेलर बिल्कुल पसंद नहीं आया इससे गंदा और वाहिया ट्रेलर मैंने अपने जीवन में कभी नहीं देखा जिसमें सिर्फ गाना हो हाँ अगर ये ट्रेलर किसी अल्बम गाने का ट्रेलर है फिर तो भाईया ठीक है एकदम परफेक्ट है और सव में से सव नमबर लेकिन अगर ये किसी फिल्म क ट्रेलर है तो मैं हाथ जोड़ के आपसे एक ही बात कहूंगा पंद करो हाथ जोड़ के मैं गुजारिश करता हूँ